चलिए देखते हैं robert filmer का DEVINE RIGHT THEORY. तो robert filmer ने इस थ्योरी के थ्रू मोनार्की को जस्टिफाई करने की कोशिश की है। इस थ्योरी में वो बताते हैं कि जो रूल करने का राइट है किंग को, वो उससे डायरेक्ट गॉड से मिला हुआ है। ये तो ना ही लोगों के will pay dependent है, ना ही एरिस्टोक्रेसी पे डिपेंडेंट है, ना ही स्टेट के किसी और इंस्टीट्यूशन पे डिपेंडेंट है। इसका मतलब है कि अगर कोई किंग जस्ट है कि अनजस्ट है, वो वो जज करने का काम सिर्फ गॉड का हो सकता है। और कोई पर्सन अगर किंग को डिथ्रोन डिथ्रोन करने की कोशिश करता है तो वो डायरेक्ट गॉड के डिसरिस्पेक्ट के रूप में देखा जाएगा। तो आशा करते हैं आपको समझ आया होगा ये थ्योरी। मिलते हैं किसी नेक्स्ट लेक्चर में।